नमस्कार तो कल आपने देखा कि हमारे aiff ने 2024 का जो डोमेस्टिक football कैलेंडर होता है, वो जो है अनाउंस कर दिया कि ऐसे ऐसे जो रहेगा पूरे साल भर हमारे जो सीज़न रहेगा football का, वुमेन्स का, मेंस का, यूथ का, सब चीज़ें उन्होंने जो है वो खोल दी कि पूरी डेट्स भी बता दी है। तो देखिए ऑलरेडी ऐसी डेट्स पहले भी बताई जा चुकी है, लेकिन हर बार जो है वो चीज़ें सही समय पर हुई नहीं है। जैसे इस सीज़न की भी जो यूथ लीग अंडर 17 को अगर हटाते हैं तो अंडर 13 और अंडर जो 15 है वो लीग का कोई अता पता अभी भी नहीं है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होने की बात नहीं है, हाँ, लेकिन इस कैलेंडर को देखते हुए जो है football जो होने वाला है पूरे साल में 2024 में, वो काफ़ी अच्छा हो सकता है अकॉर्डिंग टू कैलेंडर, लेकिन वो सभी चीज़ें सही टाइम पर चालू होगी then वो चीज़ जो है वो सही तरीके से दिखेगी और मज़ा हम ले पाएंगे। अब थोड़ा सा मैं जो डेट्स या कैलेंडर के बारे में आपको बताता हूँ, उसके बाद कुछ चीज़ें मैं आगे और जो है डिस्कस करने वाला हूँ, उसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा आपके साथ, फिर आपकी भी मैं ओपिनियन उसके ऊपर जानना चाहूंगा। तो जैसे कि कहा गया जुलाई के एंड से डूरंड कप चालू हो जाएगा जो अगस्त एंड तक चलेगा। तो ये तो पहले भी प्री सीजन टूर्नामेंट के जैसे यूज किया जाता था, तभी भी वैसे ही यूज किया जाएगा। Then उसके बाद ileague 3 को सबसे पहले कंडक्ट कर दिया गया है, अगस्त से सितंबर में ileague 3 खत्म कर दी जाएगी। Then सबसे मेन चीज है aiff की यूथ लीग जो अंडर 13, 15, 17 तीनों एज कैटेगरी, इनको 9 महीने का टाइम दिया गया है, जो कि सितंबर से चालू होगी 2024 से और मई 2025 में खत्म होने वाली। तो इतने सारे महीने यूथ लीग को दिए गए, तो इसमें कैसे वो यूथ लीग होगी ये तो जब हम चालू होगी उसके बाद ही समझ में आएगा कि किस तरीके से वो यूथ लीग को कराने वाले हैं, कि इतना अच्छा टाइम जो है वो मिल रहा है। क्योंकि अगर इतने लंबे पीरियड में अगर यूथ लीग हो रही है, इसका मतलब यूथ लीग तो अच्छी ही होना चाहिए। बाकी let's see, क्योंकि अभी तो हम चीज़ इमेजिन कर सकते हैं कि हाँ अच्छी तो होगी, लेकिन उसकी रियलिटी तो तभी पता चलेगी। Then indiansuperleague जो लेट चालू होती है वो सितंबर से ही चालू होने वाली है, जो कि अप्रैल एंड तक चलने वाली है 2025 के। और ileague भी उसके साथ ही साथ साइमल्टेनियसली चलने वाली है, अक्टूबर से चालू होगी और वो भी अप्रैल एंड तक चलेगी। Then IWL भी सेम टाइम पे चलने वाला है, अक्टूबर से चालू होगा और वो भी अप्रैल एंड तक चलने वाला है। IWL 2 जो है वो थोड़ा सा लेट चालू होगा, जनवरी में चालू होगा और अप्रैल में खत्म होगा, because IWL 2 में कोई इंटरनेशनल प्लेयर नहीं खेलेगा तो वो लीग थोड़ी छोटी है, क्योंकि वहां पर कोई fifa फ्रेंडली विंडो जो आती है वुमेन्स की उसको फॉलो नहीं करना पड़ेगा। Then ileague 2 भी सेम वैसे ही होता है, उसमें कोई बड़ा इंटरनेशनल प्लेयर नहीं खेलता जिसको कहीं fifa फ्रेंडली विंडो में जाना है, तो वो भी जनवरी 15 से अप्रैल 2025 तक चलेगा। Then super cup जो ये थोड़ा अलग फॉर्मेट में है, जो कि हमेशा एक सेपरेट एक मंथ में होता है, अब वो पूरे सीजन में साथ साथ चलेगा लीग के साथ। जैसे isl ileague वाले क्लब्स जो है वो अपने लीग के मैचेस जो है जो सुपर कप के साथ साथ खेलेंगे। तो ये चीज आप जो है यूरोप वगैरह में देखते हैं या बड़ी जो कंट्रीज है उनमें देखते हैं कि कप के मैचेस भी हो रहे हैं, लीग के मैचेस भी हो रहे हैं। तो वो वाला जो लुत्फ है अब आप indianfootball में भी उठा पाएंगे कि आपका एक टीम जो है वो कभी कप खेल रही है, कभी लीग खेल रही है, कभी इंटरनेशनल मैचेस खेलने चली गई। तो वो चीज है कि एक न्यू आपको लगेगी अब indianfootball में जो कि बहुत अच्छी भी है। Then जो जूनियर नेशनल संतोष ट्रॉफी वगैरह जो होते हैं वो ऑब्वियसली वैसे ही होंगे जैसे अभी हो रहे हैं, तो उसमें कोई बहुत ज्यादा बदलाव की बात है नहीं। Then जो नेशनल बीच soccer चैंपियनशिप होगी वो अगले साल फरवरी में होगी। जो फुटसल चैंपियनशिप होने वाली है वो मई में होगी एंड में, मतलब सबसे लास्ट टूर्नामेंट जो अगर आप बोलेंगे कोई तो वो मेंस फुटसल चैंपियनशिप जो होने वाली है वो होगी। अब इसमें दो चीजें जो है वो मिसिंग है जिसके ऊपर आपका ध्यान गया कि नहीं गया। एक तो अंडर ट्वेंटी नेशनल टूर्नामेंट जो नेशनल चैंपियनशिप का बोला था ऑल india football फेडरेशन ने, उसकी डेट्स अभी इसमें उन्होंने ऐड नहीं करी है, जिसके बारे में उन्होंने उनका जो लेटर है उसमें लिखा है कि अंडर ट्वेंटी नेशनल चैंपियनशिप जो है वो बाद में इसमें जोड़ दी जाएगी, जो फाइनेंस कमेटी क्या बजट डिसाइड करती है उसके हिसाब से। उसका दूसरी चीज जो इसमें नहीं है वो है रिलायंस डेवलपमेंटल लीग, जो रिजर्व लीग बोलते हैं, तो इसमें ऐड नहीं करी गई है। इसका क्या मतलब है कि वो aiff के अंडर नहीं आती है। जो premier league next generation cup वगैरह जो होता है वो थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हूँ उसको लेकर, क्योंकि यहाँ पर उसको ऐड नहीं किया गया है उस डेवलपमेंटल लीग को, तो इसका मतलब aiff के अंडर वो नहीं आती होगी मे बी, या अगर आती होगी तो बाद में उसके बारे में बताएंगे, क्योंकि रिजर्व लीग जो है उसको भी बहुत ही एक, मैं ऐसा समझता हूँ कि जिन प्लेयर्स को चांस नहीं मिल पाता isl में, वो मे बी उस लीग में खेलकर अपना हुनर दिखा सकते हैं, अपने आप को जो है शो कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं कि why we deserve isl, मतलब मेन टीम। तो अभी उसको ऐड नहीं किया गया है, तो भी एक चीज़ है। अब देखिए कैलेंडर वगैरह बना लिया, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा लगा मुझे, ऐसा नहीं बोलूंगा इसको क्रिटिसाइज करने जैसी कोई बात नहीं, वेरी गुड कि आपने पहले ही बता दिया कि देखो ये होने वाला है हमारे यहाँ, और मज़ेदार, मतलब मज़ा आएगा देखने में भी, सब चीज़ें एक साथ चलेगी तो indianfootballfans जो है वो कभी बोर नहीं हो पाएंगे। चलिए वो बहुत आ, सही मुझे लगा है, बहुत अच्छी बात है। अब देखिए लेकिन ये जो अपना डोमेस्टिक कैलेंडर है, ये इंटरनेशनल कैलेंडर के साथ कैसे इसको मर्ज करेंगे, कनेक्ट करेंगे, वो मैटर करता है मेनली। अब देखिए जैसे सीनियर टीम के जो फ्रेंडली विंडोज के हिसाब से तो कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन मेरा जो मेन जहां मेरी नज़र है वो है यूथ लेवल का जो एक्सपोजर होगा। जैसे आप आपकी डोमेस्टिक आपने बता दिया कि नौ महीने का आपने टाइम पीरियड दिया है यूथ लीग के लिए, लेकिन उन नौ महीने में इन टीम को इंटरनेशनल एक्सपोजर कैसे दिया जाएगा, वो मेरा मेन कंसर्न है। मतलब मेरा मेरी गनी जो गाड़ी है, मेरी गाड़ी वहीं अटकी रहेगी जब तक मैं वो चीज़ मेरे को नहीं दिखेगी कि अंडर सेवनटीन टीम जो है वो इस तरीके के फ्रेंडली टूर्नामेंट्स खेलेगी या इस तरीके के एक्सपोजर के लिए बाहर जाएगी, या अंडर ट्वेंटी टीम जो है वो इस तरीके के फ्रेंडलीज खेलने जाएगी आएगी जो भी है। और सेम अंडर ट्वेंटी थ्री का भी मैं चाहूँगा कि वो चीज़ कैसे होगी, है ना, ये चीज़, क्योंकि अंडर थर्टीन तो कंसिडर नहीं किया था, तो इसलिए अंडर जो सेवनटीन है, अंडर ट्वेंटी है और अंडर ट्वेंटी थ्री जो है वो भी, तो इनको कैसे आप जो है डोमेस्टिक के साथ इनको कैसे आप कनेक्ट करेंगे कि इनको आप कैसे एक्सपोजर देंगे, because ये इंटरनेट, क्योंकि आप डोमेस्टिक तो चलो दे रहे हो, उसके आप टीम भी बनाओगे, उस टीम को आप फिर कैसे एक्सपोजर दोगे, उस टीम को कैसे ग्रो करोगे, वो मैं जानना चाहता हूँ, because वो मेन मैटर करता है यहाँ पर because youth league के ऊपर तो काफ़ी लोग काम कर रहे हैं, काफ़ी देश काम कर रहे हैं, लेकिन उस टीम को एक्सपोजर कैसे दिया जा रहा है, जैसे जापान ये तो वो वाली चीज़ के ऊपर है। यहाँ पर और मैं क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, ये मैं देखना चाहूँगा कि आप इंटरनेशनली उस चीज़ को कैसे कनेक्ट करने वाले हैं। सेम वुमेन्स टीम के जो मैचेस होंगे यूथ लेवल पे, ये भी मैं वही चीज़ में मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ कि वो चीज़ मैं देखना चाहूँगा because मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड आजकल किसी चीज़ से होता नहीं हूँ, क्योंकि आजकल indianfootball जो है, उसमें ऐसी चीज़ हमारे साथ हो चुकी है कि बता तो बहुत कुछ दिया जाता है, लेकिन एट द एंड चीज़ें मिलती नहीं। तो हमको उस चीज़ का वेट है कि ये चीज़ें हमको करते हुए दिखें देन हाँ माने के वाह वाह, क्या बात। तो बाकी यही सब चीज़ें, हमारा कैलेंडर बहुत अच्छा बना है। अब बस यही है कि कैलेंडर सही से हो, जो डेट बोली है, उसी डेट पे लीग चालू होना चाहिए, उसी डेट पे खत्म होना चाहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। और आप मैचेस ऐसे ही फिक्स करिए कि उसको कभी रिसेड्यूल या कुछ भी उसको इधर उधर चेंज करने की ज़रूरत ही ना पड़े। आप ऐसे मतलब कि मैचेस के जो है जो डेट्स ऐसे डिसाइड करिए कि किसी को कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि बाद में ऐसे ही होता है। जैसे अभी आप उड़ीसा एफसी का देख सकते हैं कि ऑलरेडी पता था, फिर भी क्योंकि अभी हम उस पचास मैच जो है एक लीग में खेलेंगे मतलब एक सीजन में, अभी यूज टू नहीं हुआ है, वो इस सीजन से आएँगे, ठीक है। तो अभी ऑलरेडी पता था isl को कि उड़ीसा एफसी जो है वो पार्टिसिपेट करने वाला है, उनका जो है वो जोनल प्ले ऑफ सेमीफाइनल जो भी है वो होने वाला है। तो तब भी उनका मैच उन्होंने तीन तारीख को दिया और उधर सात तारीख को उनका मैच था, वो पहले से उनको पता था, फिर भी उन्होंने जो है वो डेट वैसी ही डिसाइड करी, जबकि वो नहीं करना था मेरे हिसाब से, क्योंकि क्लब अगर प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो क्यों ऐसी चीज़ करना। तो इसलिए डेट्स भी आप ऐसी बनाइए कि सब कोई दिक्कत ही ना हो, है ना, सबको तो ऐसा रहेगा ही नहीं कि कोई दिक्कत है कि भाई हाँ प्रॉपर टाइम तो दिया ही गया सबको। तो वो भी एक चीज़ है, क्योंकि जो लीग की डेट्स होती है वो बहुत ही दिमाग से बनाई जाती है, तो वो चीज़ के ऊपर ही फोकस करना पड़ेगा। तो बाकी सब चीज़ें तो क्लियर है, बाकी आपके क्या थॉट्स हैं और जो चीज़ मैंने बोली है अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप कब होगी और रिलायंस डेवलपमेंटल लीग के बारे में आपका क्या कहना है इसमें, क्योंकि इसमें दिख नहीं रही है, तो वो इसके अंडर आएगी या वो अलग से की जाएगी अलग, मतलब रिलायंस जो एफ एस डी एल है वो उसका डेट्स निकालेगा, तो वो चीज़ देखते हैं उसके ऊपर क्या होता है। बाकी वो भी क्योंकि जरूरी लीग ही है अभी हमारे लिए indianfootball में। बाकी और इंटरनेशनली जो इंटरनेशनल कैलेंडर का भी मैं वेट करना चाहूँगा, डोमेस्टिक कैलेंडर मिल गया, अब इंटरनेशनल कैलेंडर में मिल जाए तो और मजा आ जाए। अब देखिए मैं इसमें एक और चीज़ ये भी चाहता हूँ कि ऑल india football फेडरेशन ने तो अपना कैलेंडर निकाल दिया, मेंबर एसोसिएशन को बोल दिया कि अपनी लीग करवा लेना, इतनी टीम के साथ करवा लेना, और जो टीम क्वालिफाई होगी वो मेन जो लीग है वो खेलने आ जाएगी। लेकिन मैं चाहता हूँ कि अगर मेंबर एसोसिएशन मतलब कि स्टेट football एसोसिएशन वो भी अपना कैलेंडर जारी करें, हर हर स्टेट एफ ए अपना अपना कैलेंडर जारी करे कि इस साल हमारे ये ये टूर्नामेंट इस इस टाइम पे होंगे और ऐसे ऐसे होंगे, तो और मजा आ जाएगा, तो और क्लियर हो जाएगी चीज, और ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। ये मैं चाहता हूं, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी रखो तो पूरी जड़ से ऊपर तक रखो, ऊपर ही ऊपर क्यों रखो, पूरी नीचे से रखो ना कि भाई आपके स्टेट एफ एस के पास भी कैलेंडर है कि हमारे यहाँ पे इस साल ये लीग होगी, इसमें इतनी टीम खेलेगी और ऐसा ऐसा ये क्राइटेरिया रहेंगे, ताकि स्टेट की जो टीम्स है वो भी प्रिपेयर हो पाए उस तरीके से, प्लेयर्स उस तरीके से प्रिपेयर हो पाए। तो आपके क्या थॉट्स है जो ऑल इंडिया football फेडरेशन ने कैलेंडर निकाला 2024 के लिए, आप उससे कितना मतलब उसको कितना सही समझ रहे हैं कि सब चीज़ें एक साथ होना कितना सही है, और कुछ चीज़ें जो मैंने डिस्कस करी उसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है, क्या थॉट्स हैं, वो भी आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और क्या आप भी मेरी तरह इंटरनेशनल कैलेंडर के लिए इंतजार कर रहे हैं कि हमारे यूथ लेवल पे कैसे हम उनको एक्सपोजर मिलेगा, और क्या आप भी चाहते हैं कि स्टेट एफए को भी अपना कैलेंडर जो है वो अनाउंस करना चाहिए? तो आपके थॉट्स बिल्कुल इंपॉर्टेंट है हमारे indianfootball की ग्रोथ के लिए, तो आप जो भी कहना चाहेंगे जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।